दोस्तों जब से the Kerala story movie की कमाई सामने आई भाई, भर भर के कमाई कर रही है, 10 करोड़, 15 करोड़, 20 करोड़। और जब से इसका जो इम्पैक्ट है, इसका जो भाई क्लाइमैक्स है, इसकी जो कहानी भाई वो लोगों के माइंड में इस तरह बैठ गई कि जब भी कोई भी थिएटर में फिल्म देख के ऑडियंस बाहर आती है तो उनका वर्ड ऑफ माउथ बस एक ही होता है कि मस्ट वॉच, मस्ट वॉच। हर एक लड़की को, बहन को, बेटी को, माँ को, हर एक इंसान को फिल्म जरूर देखनी चाहिए। और इसी बीच अब Anupam Kher का भी रिएक्शन आ चुका है और उन्होंने बिल्कुल जम के खुले आम सपोर्ट किया इस फिल्म को। Anupam Kher भाई जो एक one of the best underrated actor हैं बॉलीवुड के, वो ऑलरेडी साउथ की 3-4 फिल्में कर चुके हैं। उनमें एक थी सीताराम और एक थी कार्तिकेय 2, और उनकी भाई एक लेजेंड फिल्म थी the Kashmir files भाई, जो भाई भौचाल आ गया था लॉकडाउन के टाइम पे। तो उन्होंने भाई ये फिल्म अब देख डाली, देख के उनके भाई रोंग रोंग खड़े हो गए भाई, उनके भाई बिल्कुल गूज़बम्प आ गए। उन्होंने ऐसा आज तक कभी भी नहीं देखा था। उन्होंने खासतौर पे अदा शर्मा की एक्टिंग को भाई बहुत ही, बहुत ही सराहना की है और भाई उनको बहुत एक स्पेशल मैसेज भेजा है ट्विटर पे। Anupam Kher ने कहा कि फिल्म की कहानी चाहे रियल हो या फेक हो, चाहे इसमें कुछ अलग से ऐड किया गया हो या नहीं, बट जो इसको दिखाने का भाई एक वो इंटेंशन थी ना, एक मन का वो भाव था ना, जो इसमें कहानी दिखाई गई है बिल्कुल प्योर, बिल्कुल रो, ना ही फिल्टर, ना ही सॉन्ग, ना ही कुछ, ना वो। तो यह फिल्म भाई बिल्कुल दिल को छू जाती है और हर एक बेटी बहन को फिल्म जरूर जाके देखनी चाहिए। ये हमारे देश के लिए और हमारे समाज के लिए एक अलग से ऐसा मुद्दा है जो बिल्कुल उठना चाहिए और हर एक इंसान को फिल्म जरूर देखनी चाहिए। इसमें ऐसा कुछ भी बुरा नहीं है जो इसको आप बॉयकॉट कर रहे हैं। दोस्तों ऐसा कुछ इस पर रिएक्शन Anupam Kher का। अगर आपने फिल्म देख ली दोस्तों, आपको फिल्म कैसी लगी आप दिल से बताना, अच्छी है या बुरी है या फिल्म फालतू का भाई वो फेक प्रमोशन या पेड हो रहा है। फिल्म का आपको कौन सा एलिमेंट अच्छा लगा, कहानी, एक्टिंग, इंटरवल सीन या फिर क्लाइमैक्स का वो इमोशनल सीन, आप प्लीज़ हमें बताएं। और मिलते हैं अगली वीडियो में जो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। Bye guys.